नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के वर्तमान घटनाक्रम को देखा जाए तो फिर से एक बार एंटी डिफेक्शन एक्ट, दल बदल विरोधी कानून चर्चा में आ गया है। और दल बदल विरोधी कानून के साथ होल Kihoto holohan वाद भी बड़ी चर्चा में है और हम दोनों पॉइंट को देख लेंगे। और पहले शुरुआत करते हैं दल बदल विरोधी कानून की कुछ मूलभूत बातें बता दें। दल बदल एंटी डिफेक्शन, दल बदल विरोधी अधिनियम। बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट है कि हम दल बदल विरोधी अधिनियम कहते हैं, जबकि संविधान के दसवीं अनुसूची में है। दसवीं अनुसूची में शामिल किया गया टेंथ शेड्यूल में फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा राजीव गांधी सरकार ने, और 1985 में इसे संविधान का भाग बनाया गया। तो आप जानते हैं जो भाग संविधान का होता है वो अधिनियम नहीं होता। अधिनियम संसद के द्वारा निर्मित विधि होती है, संविधान का भाग नहीं। इसीलिए लोकप्रिय रूप में बावनवें संविधान संशोधन का नाम हो गया दल बदल अधिनियम। तकनीकी तौर पर यह स्टैचू या एक्ट नहीं है, इसका लोकप्रिय नाम है। और दूसरी बात है कि इसका उद्देश्य क्या था, तो स्वाभाविक रूप में भारतीय लोकतंत्र में जब भी निर्वाचन की बात आती है तो उसमें दल बदल एक ऐसी परंपरा बन गई है, न न केवल जो जनता के शासन में विश्वास को कम करती है, बल्कि ऐसा लगता है कि लोकतंत्र में अनैतिकता की वृद्धि हो रही है, क्योंकि सत्ता के लिए, पद के लिए कोई भी कभी पार्टी छोड़ सकता है, जिससे सरकारें अस्थायी होती हैं और देश के सामने चुनावों का बोझ उत्पन्न हो जाता है। इस उद्देश्य से बनाया गया। और ये एक बड़ी घटना हुई थी हरियाणा में, जहां एक विधायक ने एक ही दिन में पांच पार्टी बदल दी थी। उनका नाम था गयाराम। तो इसी बात दल बदल के व्यवहारिक दल बदल का लोकप्रिय नाम पड़ गया Aaya Ram Gaya Ram. अब जरा देखें कि आखिर में दल बदल के मतलब क्या है। अगर हम दल बदल कहना चाहते हैं तो जो अधिनियम बनाया गया उसमें दल बदल किसे कहेंगे? तो पहला ये बात ध्यान रखिए, जब हम डिफेक्शन की बात करते हैं, दल बदल की बात करते हैं, तो ये पूरा प्रावधान निर्वाचित सांसदों और विधायकों के लिए लागू होता है। यानी बात को ध्यान में रखिए कि ये सांसद और विधायकों के लिए लागू होता है, न कि पार्टी किसी अन्य सदस्य के लिए। यानी एक ही कानून है, एक ही प्रावधान है जो कि संसद और विधायिका दोनों के लिए लागू होता है, और इसीलिए ये ऐसे पार्टी मेंबर के लागू नहीं होता जो कि गैर निर्वाचित है, या ये सदन के सदस्य के लिए लागू होता है। अब सदन का कोई भी सदस्य, सदन हो, उच्च हो, निम्न हो, यानी सदन के सदस्यों के लिए प्रावधान है, बाकी के लिए नहीं। लेकिन आप जानते हैं, जब भी दल बदल की बात करिए तो सदन में तीन प्रकार के सदस्य होते हैं। पहला तो है जो दल के सदस्य हैं। सदन में तीन प्रकार के सदस्य हैं, एक है दल के सदस्य, दूसरे हैं निर्दलीय, जो किसी भी दल के पार्टी पर चुनाव नहीं जीतते बल्कि अकेले चुनाव जीतते हैं, और तीसरे हैं मनोनीत, ये निर्वाचित नहीं होते और सामान्यतः दलों के द्वारा ही, दलों के द्वारा ही इन्हें मनोनयन किया जाता है। तो ये तीन प्रकार के सदस्य होते हैं विधायिकाओं में, और तीनों के लिए दल बदल का ये अधिनियम लागू होता है। तीनों के लिए दल बदल का अधिनियम लागू होता है। अब कैसे लागू होता है? अगर दल का कोई सदस्य है, अब बार बार ये बात याद दिलाते हैं, सांसद है, विधायक निर्वाचित है, अदर दल का सदस्य है और उसने दल के निर्देश को नहीं माना, whip को नहीं माना, तो ये माना जाएगा उसने दल बदल किया। यानी दल का जो सदस्य है वो दल के निर्देश को उसे मानना पड़ेगा। अब निर्देश का मतलब है दल में एक ऐसा विधायक होता है जिसको जिम्मेदारी दी जाती है कि सारे विधायकों को ये समय समय पे आदेश देता रहे। निर्देश का मतलब, whip का मतलब आदेश, निर्देश। समय समय पर आदेश देता रहे कि आप आके वोटिंग करिए, यहाँ पे मतदान करना है, यहाँ पे मतदान नहीं करना है। और जो भी उस निर्देश का उल्लंघन करेगा वो स्वाभाविक रूप में दल बदल के अंतर्गत माना जाएगा और उसकी सदस्यता समाप्त हो जाएगी। पहला पार्ट। दूसरा, यानी अगर कोई विधायक दल की आज्ञा का अवहेलना करता है तब उसकी सदस्यता जा सकती है। बात ध्यान में रखने की है कि जो निर्वाचित दल का सदस्य है उसकी सदस्यता दोहरी है, मतलब पहला तो दल का सदस्य है और दूसरा वो सदन का सदस्य है। तो जब whip नहीं मानेगा, निर्देश नहीं मानेगा, तो उसकी सदस्यता दल से जाएगी और दल से जाते हुए सदन का सदस्य समाप्त हो जाएगा। अब बात ध्यान में रखने की है कि ये निर्देश, ये whip जो है वो सदन के अंदर लागू होता है, सदन के बाहर नहीं, जो बात ध्यान में रखने की है। अब ये सदन के अंदर लागू होता है। अब इसी बात को जोड़ के राजस्थान का विवाद आप देखिए, जब राजस्थान के स्पीकर ने कहा कि पायलट और उनके समर्थकों के खिलाफ दल बदल का मामला बनता है, तो बाकायदा पायलट उनके सहयोगियों ने कहा कि भाई सदन के अंदर तो हम कोई कार्रवाई हुई ही नहीं, तो whip सदन के बाहर कहाँ लगेगा, तो हमने कौन सी ऐसी पार्टी विरोधी गतिविधि की। अब यहाँ पे ध्यान देने की बात है, एंटी पार्टी एक्टिविटी, पार्टी विरोधी गतिविधि का उल्लेख संविधान में है ही नहीं है। दल बदल का उल्लेख तो है। अब पार्टी विरोधी गतिविधि क्या है, ये अपने आप में विवाद का सवाल बन जाता है। इस वजह से राजस्थान का मामला भी इसे जोड़ा जा सकता है और गहलोत का कहना है कि ये whip का उल्लंघन कर रहे हैं, जबकि पायलट कहना है कि whip सदन के अंदर लागू होता है, संविधान में तो यही लिखा है whip सदन के अंदर लागू होगा। दूसरी बात, अगर कोई सांसद या विधायक स्वैच्छिक रूप में अपनी दल की सदस्यता से परित्याग करता है, बात ध्यान में रखने की है, स्वैच्छिक रूप में दल की सदस्यता से परित्याग करता है तो उसे भी सदन का के लिए अयोग्य मान लिया जाएगा। दो कंडीशन है। जबकि निर्दलीय क्या है, निर्दलीय अगर कभी भी किसी दल की सदस्यता ले लेगा तो अयोग्य हो जाएगा। बात ध्यान में देने की है, निर्दलीय विधायक मंत्री हो सकता है लेकिन किसी दल में शामिल नहीं होगा। तीसरी बात, मनोनीत के लिए, मनोनीत के लिए समय सीमा है वो है छः महीने। अगर कोई मनोनीत सदस्य छः महीने के भीतर किसी दल की सदस्यता ले लेता है तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। छः महीने के बाद किसी दल की सदस्यता लेगा तो वो अयोग्य होगा। इसका मतलब आप कहेंगे छः ही महीने क्यों, ऐसा क्यों? क्योंकि मान लिया जाएगा छः महीने तक अगर वो सदस्यता नहीं लेता तो जिस पार्टी ने उसे मनोनीत किया है, क्योंकि आप जानते हैं सदन में मनोनयन के लिए ऐसे तो होता नहीं, किसी न किसी पार्टी के समर्थन से काम चलता है। जैसे सचिन तेंदुलकर को कांग्रेस ने मनोनीत किया था, तो अगर सचिन तेंदुलकर छः महीने के बाद किसी दल की सदस्यता ले लेते तो डिस्क्वालीफाइड हो जाते, क्योंकि छः महीने के भीतर वो मान लिए गए कि कांग्रेस के ही सदस्य हैं जिस पार्टी ने उन्हें मनोनीत किया है, इसलिए छः महीने की बात रखी गई। तो ये है डिस्क defections का मतलब है कि इन इन कंडीशन में defections होगा। दूसरा है, इस अधिनियम में यह भी दिया गया है defections के अपवाद कौन से हैं। और जरा हम ये भी देख लें कि defections के एक्सेप्शन कौन से हैं, अपवाद। तो पहला, स्पीकर, lok sabha का, विधानसभा का, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, इन पर दल बदल का, का कोई कानून लागू नहीं होता। और आप पूछें क्यों नहीं लागू होता? क्योंकि ये माने जाते हैं कि दल से ऊपर है, तटस्थ है, निष्पक्ष है। ये सदन के संचालन में इनकी भूमिका पार्टी के प्रतिबद्धता से ऊपर होनी चाहिए, इसलिए इनके ऊपर ये लागू नहीं होगा। इसका मतलब है कि सदन में अगर कोई टाई हो जाए, दोनों पक्षों के बीच बराबरी हो जाए, तो ये जो वोट करेंगे उस पर whip लागू नहीं होगी और इनकी सदस्यता नहीं जाएगी। तो ये अपवाद है। दूसरा दूसरा कौन अपवाद होगा? विलय, मर्जर। बात ध्यान रखने की है। इसका मतलब हमारा कानून ये मानता है कि दल बदल अलग है, मर्जर अलग है, defections अलग है, मर्जर अलग है। और इसलिए किसी दल के दो तिहाई सदस्य अगर दूसरे दल में विलय कर लेते हैं या अपनी अलग पार्टी बना लेते हैं तो उन उन पर दल बदल कानून लागू नहीं होगा। जैसे कि राजस्थान में छः विधायक बीएसपी के थे, छः के छः कांग्रेस में चले गए। दो तिहाई क्या, दो तिहाई तो चार ही होते हैं। अगर चार भी निकले होते तो भी उन पे दल बदल का कानून लागू नहीं होता। तो विलय और दल बदल में एक्सेप्शन किया गया है। दूसरी बात ध्यान में रखने की है। तीसरा, अगर दल किसी को निष्कासित करता है, बात ध्यान, एक्सपेल करता है, अगर दल के द्वारा किसी सदस्य को निष्कासित किया जाएगा तो भी उस पर दल बदल कानून लागू नहीं होगा। बात ध्यान में रखने की है, यानी अगर सदस्य पार्टी खुद छोड़ेगा तो डिस्क्वालीफाई, पार्टी हटाएगी तो क्या होगा, निष्कासित। ये दल बदल अधिनियम के अपवाद है। तीसरी बात, फिर इसमें डिसीजन कौन देगा, निर्णय कौन देगा कि आखिर में कोई दल बदल का शिकार हो गया है, निर्णय कौन देगा, वो है स्पीकर या सभापति, राज्यसभा के लिए सभापति, क्योंकि स्पीकर डिप्टी स्पीकर अगर इसके एक्सेप्शन है तो सभापति उपसभापति भी इसके अपवाद है। पीठासीन अधिकारी वो इसके एक्सेप्शन है, इसलिए स्पीकर निर्णय करेगा और यही नहीं स्पीकर का निर्णय अंतिम होगा। ये संक्षेप में दल बदल है और क्या दल बदल के एक्सेप्शन है। अब आप सवाल करेंगे Kihoto holohan case क्या है, तो Kihoto holohan case दल बदल की समस्याओं से ही जुड़ा हुआ है, क्योंकि जैसे ही दल बदल कानून आया उस पर विवाद भी खड़े हो गए। तो दल बदल कानून पर विवाद क्यों खड़े हुए? क्योंकि पहला, अगर Kihoto holohan case हमें समझना है तो हम ये देख लें कि जैसे दसवीं अनुसूची जोड़ी गई 85 में, उसी के साथ डिस्प्यूट शुरू हो गया। और डिस्प्यूट था क्या? क्योंकि आप देखते हैं दल बदल कानून में दलों की पोजीशन को मजबूत किया गया है, यानी दलों के निर्देश को अगर न माना जाए तो कोई दल बदल का शिकार हो जाएगा, डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तो अब दल का निर्देश माना जाए, इसका मतलब विधायक की या सांसद की अपनी कोई मर्जी है ही नहीं है। बॉस कहे तो हाँ, बॉस कहे तो ना। तो अगर बॉस की बात को आपने यानी हाँ जी हाँ जी कह रहना है तो रहना है, ना जी ना जी कहना है तो बाहर जाना है। तो आलोचकों ने कहा कि भाई आप बताओ संविधान में अनुच्छेद 105 में, अनुच्छेद 194 में, 105 किसके लिए? सांसद के लिए, 194 के लिए किसके लिए? विधायकों के लिए। सेम प्रोविजन है, केवल आर्टिकल अलग है। एक सांसद के लिए, विधायक के लिए। इनमें सांसदों को विशेषाधिकार दिया गया है और विशेषाधिकार विशेषाधिकार ये है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। और सदन में कुछ कहा कहने के लिए, मतदान करने के लिए वो कभी न्यायपालिका के सामने उत्तरदायी नहीं होंगे। और सदन में कुछ भी कह सकते हैं, बजाय सदन की मर्यादा को ध्यान में रखें और किसी न्यायाधीश के आचरण पर टिप्पणी न करें। सांसदों को इसलिए विशेषाधिकार कहा जाता है, उनको उन्मुक्त दी गई है जो आम नागरिकों को नहीं है। आर्टिकल 19 में जो आज़ादी मिलती है आम नागरिकों को, ये इनको भी है, ये इनको भी है, लेकिन आर्टिकल 19 में तमाम प्रतिबंध हैं, ये इनके ऊपर नहीं है। और ये आज़ादी विशेषाधिकार ने इसीलिए गया है, ये जनता के प्रतिनिधि हैं और जनता के प्रतिनिधि होने के नाते अपनी बात बेबाकी से रख सके। और सवाल ये है, जो संविधान विधायक विधायकों सांसदों को इतना विशेषाधिकार दे रहा है, दल बदल कानून वो अधिकार छीन ले रहा है, कैसे? निर्देश के द्वारा।
यानी अब जो बॉस कहेगा वही बोलना है। अब सवाल है कि अब लोकतंत्र असहमति का नाम है, विवाद का नाम है, चर्चा का नाम है। जो बॉस कहेगा वही हम कहेंगे। कैसी विवाद, कैसी चर्चा और कैसी असहमत, कैसा लोकतंत्र। तो दल बदल कानून है, ये लोकतंत्र का सत्यानाश है। ये विवाद शुरू से होता चला आया, शुरू से बात कही गई। दूसरी बात आप देखेंगे, दूसरा जो विवाद था कि भाई आर्टिकल नाइनटीन वन ए तो छोड़ दीजिए बाकायदा, ये तो संविधान के मूल प्रावधानों पे ही हमला है, तो आखिर में क्या महत्वपूर्ण है, सरकार में स्थायित्व होना ज़्यादा महत्वपूर्ण है या डेमोक्रेसी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? इसी बात पे भी विवाद हो गया। और दूसरी आलोचना इसलिए आई कि दल बदल कानून में जो बात कही गई, कहा गया कि स्पीकर, दल बदल कानून का मतलब है स्पीकर का निर्णय सर्वोच्च होगा, स्पीकर अपना निर्णय देगा। और आप जानते हैं स्पीकर एक दल का प्रतिनिधि है, स्पीकर से तटस्थ और निष्पक्ष कार्य की उम्मीद की जानी चाहिए, लेकिन स्पीकर तटस्थ निष्पक्ष कार्य की उम्मीद नहीं करता। और स्पीकर को अधिकार क्यों दिया गया? क्योंकि आप देखेंगे न केवल दसवीं अनुसूची स्पीकर को ऐसा अधिकार देती है, बल्कि संविधान के और भी पार्टी स्पीकर को शक्ति देते हैं, जिसमें है अनुच्छेद 122, अनुच्छेद 122 और अनुच्छेद 212, यानी दोनों पूरक हैं। जिस तरीके से 105 194 है, वैसे 122 और 212 है। इसमें कहा गया है कि सदन की, सदन के अंदर चलने वाली किसी भी प्रक्रिया की जांच न्यायपालिका नहीं करेगा, और सदन के किसी पदाधिकारी के द्वारा या सदन के सदस्य के द्वारा कार्य किए गए कार्य की भी जांच न्यायपालिका नहीं करेगा। इसका मतलब यह है कि सदन अपनी प्रक्रियाओं को संचालित करने में पूर्णतः आजाद है। सदन की प्रक्रिया जैसे न्यायपालिका ये निर्माण करेगी कि उसके बेंच कैसे होंगे, मेंबर कैसे होंगे, वैसे सदन ये बताएगा कि किस तरीके से उसकी कार्यवाही चलेगी। तो न्यायपालिका के से मतलब है ही नहीं है, इसीलिए स्पीकर को अधिकार दिया गया है। तो दसवीं अनुसूची का प्रावधान इनके पूरक प्रतीत होता है। लेकिन सवाल ये है कि जब न्यायपालिका मनमानी काम करने लगे, और सॉरी स्पीकर मनमानी काम करने लगे, स्पीकर संविधान का उल्लंघन कर दे, तो भी क्या न्यायपालिका हस्तक्षेप नहीं करेगी? आलोचना नंबर दूसरी थी। अब इन बातों का जवाब मिला Kihoto holohan case में। इसलिए आप देखेंगे अभी जो पायलट का मामला, राजस्थान का मामला उच्चतम न्यायालय गया है, निर्णय उच्चतम न्यायालय का Kihoto holohan case के आधार पर ही आएगा। तो अब सवाल है कि 1992 में Kihoto holohan case जब आया तो आखिर में उसके निर्णय का मूल अभिप्राय क्या है, क्या मुद्दे हैं? तो आप देखें Kihoto holohan case, ये नागालैंड के एक राजनेता थे, Kihoto holohan वाद 1992। तो बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट है कि ये नेता थे नागालैंड के, और Kihoto holohan विवाद में जो मुद्दा न्यायपालिका ने हल किया दल बदल से संबंधित, तो पहली बात मुद्दा क्या है? पहला, स्पीकर के पास, अगर स्पीकर के पास दल बदल के लिए किसी का प्रार्थना पत्र पड़ा है तो उस पे निर्णय स्पीकर का ही होगा, यानी जब तक स्पीकर निर्णय न करे तब तक उसमें न्यायपालिका का दखल नहीं होगा। अब ये बड़े विवाद का सवाल इसलिए बन जाता है कि स्पीकर के निर्णय तो पाँच पाँच साल तक नहीं आएंगे, क्योंकि दल बदल कानून में कोई अंतिम समय सीमा नहीं है कि स्पीकर अपना निर्णय कितने समय में देगा। तो अयोग्यता के बारे में निर्णय देगा पाँच साल में, तब तक सरकार और विधायक का कार्यकाल खत्म। तो ये समस्या है। फिर भी Kihoto holohan case में माना कि जब तक किसी सांसद या विधायक के अयोग्यता का मामला स्पीकर के सामने लंबित है, स्पीकर के सामने पड़ा हुआ है, उसमें न्यायपालिका कुछ नहीं कर सकती, तब तक उसकी जांच न्यायपालिका नहीं करेगा। लेकिन दूसरा मुद्दा क्या किया, यानी स्पीकर के अधिकार को स्वीकार किया और न्यायपालिका ने दूसरी ही जगह कह दिया कि लेकिन स्पीकर के निर्णय का न्यायिक पुनरावलोकन होगा। ये बात बहुत ही लैंडमार्क किस्म की है। शायद ये पहली बार उच्चतम न्यायालय ने स्पीकर का निर्णय न्यायिक पुनरावलोकन के अधीन होगा। ये बात शायद पहली बार न्यायपालिका ने इतने प्रभावी तौर पर कही और इसी बात के लिए उसको बहुत लैंडमार्क माना जाता है। जबकि आप देखेंगे सामान्यतः हमारे संविधान में एक सेपरेशन ऑफ पावर है कि भाई स्पीकर काम अलग है, न्यायालय काम अलग है। न तो न्यायालय स्पीकर के मामले में हस्तक्षेप करेगा, न स्पीकर न्यायालय के मामले में। लेकिन अगर स्पीकर के काम का न्यायालय निर्णय करेगा, फिर से देखेगा, जांचेगा, न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब क्या है, जांचना परखना कि सही किया गलत किया, तो सवाल है फिर तो दसवीं अनुसूची का वो प्रावधान खत्म हो गया जिसमें लिखा है स्पीकर का निर्णय अंतिम होगा। न्यायपालिका ने कहा नहीं, निर्णय अंतिम नहीं होगा। तो फिर फिर बात मुद्दा ये आई कि आखिर में तो कहा यह गया कि भाई 122 में क्या लिखा गया है। अब अनुच्छेद 122 आपको याद दिला दें कि जब सदन की कोई प्रक्रिया होगी, सदन का मामला होगा, तो उसमें न्यायपालिका कभी हस्तक्षेप नहीं करेगी। तो याद रखिए इसमें Kihoto holohan case में न्यायपालिका ने एक बड़ा तीसरा जो बड़ा महत्वपूर्ण पॉइंट कहा, न्यायपालिका ने कहा कि स्पीकर के दो प्रकार के काम हैं। एक न्यायपालिका ने बड़ी इंटरेस्टिंग बात कह दी कि स्पीकर के दो प्रकार के काम हैं और दो प्रकार के कौन? पहला प्रक्रियात्मक। प्रक्रियात्मक का मतलब है सदन का सत्र संचालित करना, भोजन काल, प्रश्न काल, ये सब स्पीकर तय करे, प्रक्रियात्मक। और दूसरा है अर्धन्यायिक, क्वाजाई जुडिशियल। तो जब स्पीकर, याद रखिए, जब स्पीकर किसी सदस्य के दल बदल के संदर्भ में अयोग्यता निर्धारित करता है तो वो किस रूप में काम करता है? अर्धन्यायिक।
लेकिन जब वो सदन की प्रक्रिया को संचालित करता है तब उसकी भूमिका कैसी है? प्रोसीजरल, प्रक्रियात्मक। और आप याद रखिए, और इसलिए न्यायपालिका ने कहा कि सवाल जो 122 का है, 122 ये कह रहा है कि न्यायालय सदन के द्वारा संचालित किसी प्रक्रिया में कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा। 112 और दो सौ एक, दो सौ बा-, बा-, एक सौ बाईस और 212 में ये लिखा गया है कि न्यायपालिका का सदन के संचालन में कोई हस्तक्षेप नहीं होगा। लेकिन ये संदर-, सदन के संचालन का मामला नहीं है, ये मामला है अर्धन्यायिक, क्योंकि स्पीकर किसी की सदस्यता, अयोग्यता या अयो-, अयोग्यता तय कर रहा है, क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन तय कर रहा है, तो, तो आधा न्यायाधीश के रूप में काम कर रहा है। न्यायाधीश है नहीं, लेकिन भूमिका तो निर्णय की है, तो आधा न्यायाधीश है। तो इसलिए जो आधे न्यायपालिका के रूप में काम करेगा, तो इस देश में हर न्यायिक निर्णय का अंतिम पुनरावलोकन तो उच्चतम न्यायालय करेगा ही करेगा। इसलिए न्यायपालिका ने कहा कि नया न्यायिक पुनरावलोकन होगा। अगला इशू क्या कहा आ, कि Kihoto holohan case में। अगला इशू अगर आप देखेंगे तो जो अगली बात कही गई कि अगला जो मामला ये बात कही गई, तीसरा इशू कि न्यायिक पुनरावलोकन आधारभूत ढांचा है। इसका मतलब है, और आप जानते हैं कि आधारभूत ढांचे का विचार न्यायपालिका ने केशवानंद भारती वाद में दिया है, न्यायिक पुनरावलोकन संविधान का आधारभूत ढांचा है। इसका मतलब है कि इसे न्यायपालिका से कोई नहीं छीन सकता, दसवीं अनुसूची भी नहीं। तो दसवीं अनुसूची का प्रावधान जो न्यायिक पुनरावलोकन को वंचित कर रहा है एक तरीके से, क्योंकि स्पीकर को अंतिम शक्ति दे रहा है, तो न्यायपालिका ने कहा नहीं, ऐसे मामले में हमारा निर्णय रहेगा। और अंतिम बात जो न्यायपालिका ने यह भी तय कर दी, क्योंकि आप याद रखिए, चाहे वो राजस्थान का मामला हो चाहे किसी भी मामले में, राजस्थान में विवाद यही आ रहा है कि पायलट खेमा कह रहा है कि हम लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, सरकारी की तरफ से बयान आ रहा है कि नहीं ये पार्टी विरोधी गतिविधि कर रहे हैं और ये सरकार को अस्थिर करने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये बड़े विवाद का मुद्दा है, हम इसमें कैसे डिसाइड करें। इसे न्यायपालिका के निर्णय कई बार बड़े ही आत्मनिष्ठ हो जाते हैं, विवाद के विषय हो जाते हैं। तो न्यायपालिका ने ये, लेकिन को Kihoto holohan case जो 1992 में बात कही गई, उसमें न्यायपालिका ने स्पष्ट कह दिया कि दल बदल अधिनियम संसदीय विशेषाधिकार अनुच्छेद 105 और अनुच्छेद 194 के खिलाफ नहीं है। यानी दल बदल अधिनियम किसी तरीके से संसदीय विशेषाधिकार के खिलाफ नहीं है, ये लोकतंत्र के खिलाफ नहीं है। इसलिए एक आलोचना जो दल बदल अधिनियम के खिलाफ शुरू से चल रही थी कि नहीं नहीं इससे सांसदों को बोलने से रोका जाता है, क्योंकि न्यायपालिका का मानना यह था कि लोकतंत्र का मायने केवल चुनाव ही नहीं है, केवल निर्वाचन ही नहीं है, लोकतंत्र का एक नैतिक आयाम भी है। और लोकतंत्र का नैतिक आयाम ये है कि विधायक और सांसदों को नैतिक व्यवहार करना चाहिए।
और जिस दल के टिकट से वो चुनाव जीते हुए हैं, पाँच साल के लिए जनता ने उन्हें चुनाव चुन के भेजा और वो एक ही साल में इधर उधर भाग रहे हैं, इसलिए उनका ये व्यवहार ठीक नहीं है। ये न्यायपालिका ने माना कि दल बदल केवल इसलिए नहीं हो रहा है किसी का विचार अलग है, दल बदल इसलिए नहीं हो रहा कि लोकतंत्र स्थापित करना चाह रहा है, दल बदल कारण ये नहीं है कि वो असहमति और कोई नया विचार दे रहा है। कहीं ना कहीं दल बदल के पीछे व्यक्तिगत आकांक्षाएं, कोई पद पाने की लालसा, ये प्रभावी है। इसलिए लोकतंत्र के नाम पर और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पर कोई अनैतिक व्यवहार न करे और सरकार को अस्थायी बनाने की अनुमति नहीं दी जा सकती। ये Kihoto holohan case में ये मुद्दे न्यायपालिका ने तय कर दिए। तो आपने देखा होगा बार बार यही मुद्दे जब भी कोई दल बदल का मामला आता है तो Kihoto holohan case फिर चर्चा में आ जाता है। साथ में ये भी बता दें Kihoto holohan case से न्यायपालिका थोड़ा सा आगे बढ़ गई है। कैसे? Kihoto holohan case में न्यायपालिका ने कहा कि स्पीकर इस स्पीकर इसका निर्णय करेगा, लेकिन अभी 2020 में मणिपुर के एक विधायक के मामले में, इसी साल की बात है, मणिपुर के विधायक के मामले में न्यायपालिका ने यहाँ तक कह दिया कि नहीं, अब समय आ गया है कि दल बदल का ये निर्णय स्पीकर के हाथ में न हो, बल्कि आवश्यकता है कि एक स्वतंत्र और निष्पक्ष अधिकरण बनाया जाए। बड़ी महत्वपूर्ण बात है। न्यायपालिका ने कहा कि इसके लिए हम एक स्वतंत्र और निष्पक्ष अधिकरण बनाएंगे, एक ट्रिब्यूनल बनाया जाए, और ट्रिब्यूनल किससे मिलकर बनेगा? न्यायाधीशों से। जबकि लोग पहले क्या करते थे कि स्पीकर की विवादास्पद भूमिका को देखते हुए पहले सलाह ये दी गई थी कि सांसदों विधायकों को अयोग्य करने की शक्ति दे दी जाए निर्वाचन आयोग के हाथ में। लेकिन 2020 के इस निर्णय में न्यायपालिका ने यहाँ कहा है कि नहीं, ये ये मामला न्याय निर्वाचन आयोग के हाथ में नहीं, क्योंकि निर्वाचन आयोग भी तो राष्ट्रपति की सलाह से काम करेगा और राष्ट्रपति को सलाह कौन देगा? मंत्रिपरिषद। तो राष्ट्रपति कहाँ तटस्थ रूप में निर्णय ले पाएगा? इसलिए ये काम अधिकरण को दिया जाए। अधिकरण में उच्चतम न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश, ऐसे लोगों को मिलाकर अधिकरण बने जो तटस्थ और निष्पक्ष हों, जिनका कोई राजनीतिक हित न हो, जिससे लोकतंत्र को न केवल स्थायित्व मिले बल्कि स्पीकर के काम भी विवादास्पद न बने। यही है Kihoto holohan और एंटी डिफेक्शन एक्ट।